shri Guru Granth Sahib सोठी पंज। भए कृपाल गुरु गोबिंदा सगल मनोरथ पाए, अस्थिर पै लागी हरि चरनी गोबिंद के गुण गाए। पलो समूरतु पूरा शांति सहज आनंद नामू जापी वाजे अनहद तूरा। हे भाई जी, जिस मनुष्य पर परमात्मा गोविंद का रूप गुरु दयालु होता है, उसके मन को सब आकांक्षाएं पूर्ण हो जाती हैं, क्योंकि गोविंद की गुण स्तुति के गीत गा गा करके प्रभु गोविंद के चरणों में, प्रभु हरि के चरणों में लगन लगा करके वह मनुष्य माया के प्रति उपजने वाले आकर्षण से हट जाता है। भय कृपाल गुरु गोविंदा सगल मनोरथ पाए, अस्थिर पए लागी हरि चरनी गोविंद के गुण गाए। वह समय सुहावना होता है, शुभ होता है, जब परमात्मा हरि परमात्मा गोविंद का नाम जप करके उसके भीतर शांति, आत्मिक स्थिरता, आनंद का अनहद नाद होने लगता है। पलो समूर्तु पूरा शांति सहज आनंद नामो जपी वाजे अनहद तोरा। मिले स्वामी प्रीतम अपने कर मंदर सुखदाई, हरि नामो निदानो नानक जन पाया सगली इच्छ पुजाई। हे भाई जी, जिस मनुष्य को मालिक प्रीतम प्रभु हरि जी मिल पड़ते हैं, उसे ये घर घाट सब सुखदायक प्रतीत होते हैं। हे नानक जी, जिस मनुष्य ने परमात्मा हरि का नाम खजाना प्राप्त कर लिया है, उसकी हर एक मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। हरि नामो निदानो नानक जन पाया सगली इच्छ पुजाई। सोठी महला पंजवा। गुर के चरण वसे रित भीतरी, शुभ लखन प्रभु कीने, भय कृपाल पूरन परमेश्वर नाम निधान मनि चीने। मेरे गुरु रखवारो मीत, दून चौनी दे वडियाई, शोभा नीता नीत। हे भाई जी, जिस मनुष्य के हृदय में गुरु के चरणों का अनुराग है, प्रभु ने उसके भीतर सफलता लाने वाले लक्षण पैदा कर दिए हैं। सर्वव्यापक प्रभु जी जिस मनुष्य पर दयालु हो गए, उस मनुष्य ने परमात्मा हरि के नाम के खजाने अपने मन में टिके हुए पहचान लिए। भय कृपाल पूर्ण परमेश्वर नाम निधान मनि चीने। हे भाई जी, मेरा गुरु मेरा रक्षक है, मित्र है, वह मुझे महानता देता है।
जो दिन दूनी रात चौगनी होती है, वही प्रभु मुझे हमेशा सत्कार दिलाता। दोन चौनी दे वड्याई शोभा नीता नित। जिय जंत प्रभु सगल उधारे, दर्शन देखन आरे, गुरपुरे की अचरज वड्याई, नानक सद बलियारे। हे भाई जी, गुरु का दर्शन करने वाले सब मनुष्यों को प्रभु ने बचा लिया। पूर्ण गुरु का इतना बड़ा स्थान है कि हैरानी हो जाती है। नानक जी का कथन है कि मैं गुरु पर सदा बलिहार हूं। जिए जंत प्रभु सगल उदारे, दर्शन देखन आरे, गुरपुरे की अजर वड्याई, नानक सत बलिहारे। सोठी महला पंजवा। सचनी करूं नाम तनु निर्मल, धाती अगम अपार, बिलछी विनोद आनंद सुख मानो, खाई जीवो सिख परवार। हरि के चरण कमल आधार, संत प्रसादी पायो सच बहुतो, चढ़ी लंगू विखो संसार। मैं परमात्मा के पवित्र नाम का धन एकत्रित कर रहा हूं। संचित कर्म नाम धनु, जहां ये धन इकट्ठा किया जाए वहां अगम्य तथा अनंत प्रभु का निवास हो जाता है। हे गुरु के सिख परिवार, तुम भी नाम भोजन खा करके आत्मिक जीवन प्राप्त करो और प्रसन्न होकर के आत्मिक सुख आनंद प्राप्त किया करो। बिलखी विनोद आनंद सुख मानो, खाई जीवो सिख परिवार। मैंने परमात्मा के कोमल चरणों को आसरा बना लिए। गुरु की कृपा से मैंने सत्य स्वरूप प्रभु का नाम जहाज प्राप्त कर लिया। उस पर चढ़ करके मैं विश्व से भरे संसार समुद्र से पार उतर रहा हूं। हरि के चरण कमल आधार, संत प्रसादी पायो, सच मोहित हो चढ़ी लंघो दिख विखु संसार। पे कृपाल पूर्ण अविनाशी, आपी किनी सार, पेखी पेखी नानक विगसानो, नानक नाई सुमार। हे भाई जी, जिस मनुष्य पर सर्वव्यापक अविनाशी प्रभु जी दयालु होते हैं, उसकी संभाल आप ही करते हैं। नानक उसका ये कौतुक देख देख करके खुश हो रहे हैं। हे नानक जी, प्रभु की दया का अनुमान नहीं लगाया जा सकता। पेखी पेखी नानक विगसानो, नानक नहीं सुमार।
सोठी महला पंजवा, गुरपुरे अपनी कल तारी, सब कट उपजी दया, आपे मेली वडाई कीनी, कुशल खेम सब पिया। सतगुरु पूरा मेरे नाली, पर ब्रह्म जपी सदा निहाल। हे भाई जी, पूर्ण गुरु ने मेरे भीतर अपनी ऐसी स्थिति, ऐसी शक्ति भर दी है कि मुझमें सब जीवों के लिए प्रेम पैदा हो गया। गुरपुरे अपनी कल तारी, सब कट उपजी दिया, आपे मेरी वडाई कीनी, कुशल खेम सब पिया। हे भाई जी, आप ही प्रभु चरणों में अनुराग उत्पन्न करके आत्मिक उच्चता प्रदान की है। अब मेरे भीतर आनंद ही आनंद बना रहता है। हे भाई जी, पूर्ण गुरु मेरे साथ हैं। उनकी कृपा से परमात्मा का नाम जप जप करके मैं सदा प्रसन्न चित्त रहता हूँ। सतगुर पूरा मेरे नाली, पर ब्रह्म जपी सदा निहाल। अंतरी बार थान थनंतरी, चतकत पेखू सोई, नानक गुरु पायो वड़ पागी, तिसु जेवड़ू अवर न कोई। हे भाई जी, अब अपने भीतर और बाहर सर्वत्र मैं जहां भी देखता हूं, परमात्मा हरि ही दृष्टि गोचर होते हैं। हे नानक जी, सौभाग्यवश मुझे गुरु मिल गया है जो अप्रतिम है। नानक गुर पायो वड़ पागी, तिसु जेवड़ू अवर न कोई। सोठी महला पंजवा, सुख मंगल कल्याण सहज धुनी प्रभ के चरण निहारिया, राखन हारे राख्यो बारिकू सतगुर तप उतारिया, उबरे सतगुर की सरनाई, जाको सेवना विथी जाए। गुरु ने अपनी शरण में आए व्यक्ति का संताप दूर कर दिया। रक्षा करने में समर्थ गुरु ने उस बालक को बचा लिया, जैसे पिता अपने बच्चों को बचाता है। जिसने परमात्मा हरि के चरणों का दर्शन कर लिया, उसके भीतर सुख, आनंद और उल्लास का प्रभाव बह उठा। राखन हारे राख्यो बारी को सतगुर तप उतारिया। हे भाई जी, जिस गुरु की सेवा व्यर्थ नहीं जाती, उस गुरु की शरण जो मनुष्य लेते हैं, वे संसारिक बाधाओं से बच जाते हैं।
जाकी सेवना बिरथी जाई, उबरे सतगुर की सरनाई। करी नहीं करी मही सुख बार फुनी, सुख का प्रभ अपने पे दयाला, नानक विघ्नो ना लागे को, मेरा प्रभु होया कृपाला। गुरु के शरणागत व्यक्ति के हृदय में आत्मिक आनंद बना रहता है। बाहर लौकिक व्यवहार निभाते हुए भी उसे आत्मिक सुख मिला रहता है। उस पर हमेशा प्रभु दयालु रहता है। हे नानक जी, उस मनुष्य की जिंदगी के रास्ते में कोई रुकावट नहीं आती। उस पर परमात्मा कृपालु हुआ रहता है। सोठी महला पंजवा। साधु संगी पिया मन उदमो, नाम रतन जसु गाई, मिट गई चिंता सिमरी अनंता, सागरो तरिया पाई, हिरदे हरि के चरण वसाई। सुख पाया सहज तुनी उपजी रोगा कनी मिटाई। हे भाई जी, गुरु की संगति में रहने से मन में उद्यम पैदा होता है, श्रेष्ठ नाम जपने लग जाता है और परमात्मा हरि की गुण स्तुति के गीत गाने लगता है। साधु संगी पिया मन उदमो, नामो रत्नो जसु गाई। अनंत प्रभु का स्मरण करके मनुष्य की चिंता भय मिट जाती है और वह संसार समुद्र से पार हो जाता है। मिटे गई चिंता सिमरी अनंता, सागर उतर आ जाए। हे भाई जी, अपने हृदय में परमात्मा हरि के चरण टिकाए रख, अर्थात प्रभु स्मरण किया कर। ऐसा करने वाले व्यक्ति ने आत्मिक आनंद प्राप्त कर लिया, उसके भीतर आत्मिक स्थिरता की ध्वनि पैदा हो गई और उसने भीतर से रोग समाप्त कर लिए। सुख उपाया सहज तुनी उपजी रोगा कानी मिटाई। किया गुण तेरे आखी बखाना, कीमती कहन न जाई। नानक भगत बे अविनाशी, अपनो प्रभा प्या सहाई। हे प्रभु जी, मैं तुम्हारे कौन कौन से गुण बखानूं, तुम्हारा मूल्य शब्दों से परे है। हे नानक जी, प्यारा प्रभु जिन मनुष्यों का मददगार बनता है, वे भक्तजन आत्मिक मृत्यु से रहित हो जाते हैं। नानक भगत बे अनवासी, नानक भगत पे अविनाशी, अपना प्रभु प्यास सहाई। सोठी महला पंजवा।
गे क्लेश रोग सभी नासे, प्रभु अपने कृपा तारी। आठ पैर आराधु स्वामी, पूरन काल हमारी। हरि जी तू सुख संपत्ति राशि। राखी ले हूँ पाई मेरे को, प्रभ आगे अरदासी। हे भाई जी, जिस मनुष्य पर भी प्यारे प्रभु ने कृपा की, उसके सब क्लेश तथा रोग दूर हो गए। गए क्लेश रोग सभी नासे, प्रभु अपने कृपा तारी। हे भाई जी, मालिक प्रभु को आठों पहर समर, स्मरण करते रहा करो। हम जियों की मेहनत अवश्य सफल होती है। आठ पैर आराधो स्वामी, पूर्ण काल हमारी। हे प्रभु जी, तुम ही मुझे आत्मिक आनंद की धन दौलत देने वाले हो। हे प्रभु जी, मुझे क्लेशों से बचा लो। मेरी तुम्हारे आगे ही प्रार्थना है। हरि जी तो सुख संपत्ति राशि राखी ले पाई, मेरे को प्रभ आगे अरदासी। जो मांगू सोई सोई पाऊं, अपने खसम भरोसा, कहूँ नानक गुर पूरा पेटियो, मिटियो सगल अंदेशा। हे भाई जी, मैं तो जो कुछ माँगता हूँ वही कुछ प्राप्त कर लेता हूँ। मुझे अपने मालिक प्रभु पर विश्वास है। नानक जी का कथन है कि जिस मनुष्य को पूर्ण गुरु मिल जाता है उसकी समस्त फिक्र दूर हो जाती है। कहूँ नानक गुरा पूरा पेटियो मिटियो सगल अंदेशा। सोढी महला पंजवा। सिमरी सिमरी गुरु सतगुरु अपना सगला दुख मिटाया, ताप रोग गए गुरु वचनी मन इच्छे फल पाया। मेरा गुरु पूरा सुखदाता, करण कारण समरथ स्वामी, पूरन पुरख विधाता। गुरु की शरण लेने वाला मनुष्य बार बार सतगुरु को स्मरण करके अपना हर एक प्रकार का दुख दूर कर लेता है। सिमर सिमर गुरु सतगुरु अपना सगला दुख मिटाया। गुरु की शिक्षा पर चल करके उसके सारे रोग सारे क्लेश दूर हो जाते हैं और वह मनवांछित फल प्राप्त कर लेता है। ताप रोग गए गुरु वचनी मन इच्छे फल पाए। हे भाई जी, मेरा गुरु सर्व गुण, गुण संपन्न है।
सब कुछ देने वाला है, सारे सुख देने वाला है, मेरा गुर पूरा सुखदाता। गुरु उस सर्वव्यापक सृजनहार का रूप है जो सारे जगत का मूल है, जो सर्वशक्तिमान है। करण कारण समर्थ स्वामी पूर्ण पुरख विदाता। नानक जी का कथन है कि यदि तुझ पर सतगुरु दयालु हुए हैं तो तू प्रभु की गुण स्तुति के गीत गाता रहे। इससे तेरे भीतर आनंद, खुशियां और सुख बने रहेंगे। आनंद विनोद मंगल गुण गाऊं गुरु नानक पे दयाला। गुण स्तुति से जगत में शोभा मिलती है, क्योंकि वह ये सत्ता सत्य है कि परमात्मा हमेशा रक्षक है। जय जयकार पई जग भीतरी होया पर ब्रह्म रखवाला। सोरठी महला पंजवां। हमरी गणत न गणिका पाई, हमार हमरी गणत न गनिया काई, अपना वेथु पछानी, हाथ दे राखे करी अपने, सदा सदा रंगो मानी, साचा साहिबो सद मेहरबान, बंधु पाया मेरे सतगुर पूरे होई सरब कल्याण। हे भाई जी, परमात्मा हम जीवों के कुकर्मों पर कोई ध्यान नहीं देता। वह अपने विरत को स्मरण रखता है। वह गुरु के माध्यम से अपने बना करके हमें विकारों से बचाता है। गुरु की प्राप्ति से हमेशा भीतर आत्मिक आनंद बना रहता है। हे भाई जी, सत्य स्वरूप मालिक प्रभु सदा दयालु रहता है। गुरु ने कृपा करके विकारों के मार्ग में बांध लगा दिया है और इस प्रकार भीतर सारे आत्मिक आनंद पैदा हो गए। बंधु पाया मेरे सतगुर पूरे होई सरब कल्याण। जियो पाई पिंडो जिनी साजिया, दिता पहनो खानो, अपने दास की आपी पैज राखी, नानक सब कुर्बानो। हे भाई जी, जिस परमात्मा ने प्राण डाल करके शरीर उत्पन्न किया है, जो हमें खुराक तथा पोशाक दे रहा है, वह परमात्मा हरि संसार समुद्र की विकार रूपी लहरों से अपने सेवक की लाज गुरु के माध्यम से खुद बचाता है। नानक जी का कथन है कि वह उस परमात्मा हरि पर सदा बलिहारी। अपने दास की आपी पैज राखी, नानक सद कुर्बानो। सोरठी महला पंजवां।
दुर्त गवाया हरि प्रभ आपे, सबो संसार उबारिया, पार ब्रह्मी प्रभु कृपा तारी, अपना विरद समारिया, होई राजे राम की रखवारी, सुख सहज आनंद गुण गाऊं, मनु तनु दे सुखाली। जिस प्राणी पर प्रभु कृपालु हो गए, उसका पूर्वकृत पाप प्रभु जी ने दूर कर दिया। इस प्रकार प्रभु हरि सारे संसार को आप ही बचाता है। प्रभु हमेशा अपना विरद स्मरण रखता है। पार ब्रह्मी प्रभु कृपा तारी, अपना विरद समारी है। हे भाई जी, प्रभु बादशाह पापों से जिसकी रक्षा करता है उसका मन सुखी हो जाता है, उसका शरीर सुखी हो जाता है। तुम भी उस परमात्मा के गुणों के गीत गाया करो, तुम्हें भी सुख और सहज अवस्था को अनुभूत होने वाला आनंद प्राप्त होगा। सुख सहज आनंद गुण गाऊं, मनु तनु दे सुखाली। पतित उदारनो सतगुर मेरा, मोहि तिस का परवाला, बख्शी ले सभी सच्चे साहिबी, सुने नानक की अरदासा। हे भाई जी, मेरा गुरु विकारग्रस्त जीवों को बचाने वाला है, मुझे भी उसका ही सहारा है। जिस सत्य स्वरूप प्रभु हरि ने सारे जीव गुरु को शरणागत करके बख्श दिए हैं, अर्थात सबको क्षमा कर दिया है, वह प्रभु नानक की प्रार्थना भी सुनने वाला है। बख्शी ले सभी सच्चे साहिबी, सुनी नानक की अरदासा। सोरठी महला पंजवा। बख्शिया पार ब्रह्म परमेश्वरी, सगले रोग विदारे, गुरपुरे की सरनी उदरे, कारज सगल सवारे। हरि जिनी सिमरिया नाम आधारी, तापू उतारिया सतगुर पूरे, अपनी करनी कृपा तारी। हे भाई जी, पर ब्रह्म परमेश्वर के जिस पर पर ब्रह्म परमेश्वर ने जिस पर कृपा की, उसके सारे रोग उसने दूर कर दिए।
जो मनुष्य गुरु की शरण लेते हैं, वे दुख क्लेशों से बच जाते हैं। गुरु उनके सारे कार्य संवार देता है। गुर पूरे की सरनी उबरे, कारज सगल सवार। हे भाई जी, परमात्मा हरि के जिस सेवक ने परमात्मा का नाम स्मरण किया, नाम के आश्रय पर रहा, गुरु पूर्ण, गुरु ने कृपा करके उसका दुख दूर कर दिया। तापू तारिया सतगुर पूरे, अपनी कृपा तारी। पूर्ण गुरु ने कृपा करके उसका दुख ज्वर दूर कर दिया। है मेरे प्यारे भाई, गुरु की शरण लेकर के सदा आनंद मानो। हरि गोविंद को भी गुरु ने ही ज्वर से बचाया है। सदा आनंद करो मेरे प्यारे, हरि गोविंद गुरु राख्या। वड्डी वड्याई नानक करते की साचो शब्दी सती पाख्या। हे नानक जी, सृजनहार करतार महान शक्तियों के स्वामी, उस सत्य स्वरूप प्रभु हरि की गुण स्तुति का शब्द ही उच्चारण करना चाहिए। गुरु ने ये उपयुक्त उपदेश किया। वड्डी वड्याई नानक करते की साचो शब्द सती पाख्या। सोठी महला पंजवा कहते हैं कि एक समय गुरु अर्जुन देव जी के सुपुत्र श्री हरि गोविंद को तीव्र ज्वर हुआ था। प्रभु कृपा से जब वह ज्वर मुक्त हुए तो गुरु जी ने उपयुक्त शब्द उच्चारण किया। कतिपय आगे के पद भी इसी संदर्भ में। सोठी महला पंजवा भई कृपाल स्वामी मेरे तीनों साचे दरबारी, सतगुर तापू गवाया पाई, ठांडी पई संसारी, अपने जिए जंत आपे राखे, जम्मी कियो हट तारी। हरि के चरण हृदय उतारी, सदा सदा प्रभु सिमरिए, पाई दुख किलविख काटन हारू। हे भाई जी, जिस मनुष्य पर मेरे मालिक प्रभु जी दयालु होते हैं, प्रभु के सच्चे दरबार में उस मनुष्य को सत्कार मिलता है। जब गुरु ने उनका संताप दूर कर दूर कर दिया तो उनके लिए संसार में शांति परिव्याप्त हो जाती है।
प्रभु आप ही अपने सेवकों की रक्षा करते हैं। उन्हें प्रभु सेवकों को मृत्यु स्पर्श नहीं कर सकती, अर्थात यमदूत उनके प्रति विमुख हो जाते हैं। अपने जिए जंत आपे राखे, जम ही कियो हट तारी। हे भाई जी, परमात्मा हरि के चरण अपने हृदय में धारण कर। हे भाई, परमात्मा का स्मरण करो, वही परमात्मा हरि सारे दुखों और पापों को नष्ट करने वाला है। हरि के चरण हृदय उतारी, सदा सदा प्रभु सिमरिए पाई, दुख किलविख काटन हारू। हे भाई जी, जिस परमात्मा ने प्रत्येक जीव को उत्पन्न किया है, उसकी शरण लेने वाला जीव पापों से बच जाता है। वह परमात्मा सारे जगत का मूल है। तिसकी सरनी उबरे पाई, जिन्ना रचिया सब कोई। समस्त शक्तियों का मालिक उस सत्य स्वरूप प्रभु हरि की शोभा शाश्वत है। नानक जी कहते हैं कि हे भाई, उस प्रभु का स्मरण करना चाहिए, जिसके स्मरण करने से मन तन शांत हो जाता है। नानक प्रभ ध्याइए पाई, मन तनो शीतल होया। सोरठी महला पंजवां। संतो हरि हरि नामो ध्याई, सुख सागर प्रभु विसराऊं नाही, सुख सागर प्रभु विसरूं नाही, मन चिंदड़िया फल पाई। सतगुर पूरे तापू गवाया, अपनी कृपा तारी, पार ब्रह्म प्रभु बे दयाला, दुख मिटिया सब परदारी। हे संतो, मेरी कामना है कि मैं सदा परमात्मा हरि का नाम स्मरण करता रहूं। संतो हरि हरि नामो ध्याई। सुखों का समुद्र प्रभु हरि मुझे कभी विस्मृत नहीं और मैं मनवांछित फल प्राप्त करता रहूं। सुख सागर प्रभु विसरू नाई, मन चिंदियाड़ा फल पाई। हे संतो, पूर्ण गुरु ने बालक हरि गोविंद का दुख दूर कर दिया। इस प्रकार गुरुजी ने कृपा की है। परमात्मा हरि कृपालु हुआ है और सारे परिवार का दुख मिट गया है।
सतगुर मेरे तापु गवाया, अपनी कृपा धारी, पार ब्रह्म प्रभु बे दयाला, दुख मिटिया सब परवारी। सरब निदान मंगल रस रूपा, हरि का नामो धारो, नानक पति राखी परमेश्वरी, उदरिया सब विचारो। हे संतो, परमात्मा का नाम ही एकमात्र सहारा है। हरि नाम ही सब खुशियों, रसों, रूपों का भंडार है। नानक जी का कथन है कि परमेश्वर ने हमारी प्रतिष्ठा की रक्षा की है, क्योंकि वही समस्त संसार की रक्षा करने वाला है। नानक पति राखी परमेश्वरी, उदरिया सबो संसारो।